हेलो एवरिवान, वेलकम टू प्रबास किचन फ्रेंट्स आप देखकर समझी गए होंगे आज की रेसिपी है सूजी के लड़ू फ्रेंट्स अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में सूजी के लड़ू को बनाना चाते हैं तो आज की रेसिपी को आप ज़रूर फॉलो करें सूजी के लड़ू बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 500 ग्राम सूजी लिया है और अगर आप इसे कप से मापेंगे तो ये 3 कप सूजी है और मैंने यहाँ पर लिया है 1.500 ग्राम घी यानि कि यहाँ पर यह है 1.3 कप गी और शक्कर मैंने यहाँ पर लिया है 250 ग्राम यानि कप से मापेंगे तो यह 1.5 कप शक्कर है यहाई को मैंने गैस पर रख दिया है अब इसमें दालेंगे 1.500 ग्राम घी फ्रेंट्स इस लड़ू को बनाने के लिए हमें यहाँ पर वन तर्ड गी चाहिए और वन तर्ड गी को हमें यहाँ पर पिगला कर ही मेजर करकर लेना है यानि कि हमें यहाँ पर गी को पिगलाने के बाद वन तर्ड कप लेना है गी थोड़ी सी गरम हो चुकी है, अब इसमें सूजी को दाल देंगे गैस के फ्लेम को मैंने यहाँ पर स्लो पर रखा है, अब इस स्लो गैस के फ्लेम पर हम इस सूजी को भूनेंगे इस लड़ो को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर बारिक सूजी को यूज किया है आपके पास अगर बारिक सूजी नहीं है तो आप मोटे वाले सूजी को एक बार मिकसर में चला ले और फिर आप उसे लड़ू बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं मैंने यहाँ पर 500 ग्राम सूजी लिया है यानि कि यहाँ पर मैंने आदा किलो सूजी लिया है जिसे बूनने के लिए हमें करीब 15-18 मिनिट लगेंगे लेकिन हमें इस सूजी को बूनते वक गैस के फ्लेम को बहुती स्लो पर रखकर पेशन्स के साथ ही बूनना है यहाँ पर अगर हमने गैस के फ्लेम को मेडियम हाई फ्लेम पर भी रखकर इस सूजी को बून लिया तो बुन जाती है लेकिन ये पूरी तरह से बुनती नहीं है इसलिए गैस के फ्लेम को बहुती स्लो पर रखकर हमें 15-18 मिनिट तक इसे चलाते हुए इसी तरह से बुन लेना है जैसे इस सूजी बुनने लगती है इसमें से कलर थोड़ी सी चेंज हो जाएगी और इसमें से लगेगी इस सूजी को बुनने के लिए मुझे पूरे 18 मिनिट लगे है ये अची तरह से बुन गई है ये देखिए आप देख सकते हैं अब इस सूजी को दूसरे प्लेट में निकाल लेते हैं सूजी को मैंने दूसरे प्लेट में निकाल लिया है और अभी हम लड़ू के लिए चाशनी बना लेते हैं अब इसी कड़ाए में हम शकर को भी डाल देंगे जितना हमने यहां पर शकर लिया है उससे आदा हम इसमें पानी डालेंगे शकर और पानी को एक बार स्पून से इस तरह से मिक्स कर लेंगे और अब इस मिक्शर को इसी तरह से बॉयल होने के लि रख दे हमें इस लड़ू को बनाने के लिए एक तार की चाशनी चाहिए थोड़े से शुगर सिरप को अगर आप चमच से इस तरह गिराएंगे तो चमच के कॉर्णर से आप देखेंगे एक तार सी गिरती है तो इसका मतलब है ये चाशनी परफेक्ट बनी है लड़ू बनान देंगे सुजी को शुगर सिरप में दालने के बाद अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स अभी आपको ये मिक्सचर काफी गीली लग रही है लेकिन जैसे ही ये मिक्सचर थोड़ी से ठंडी हो जाती है हम इससे लड़ू बना सकेंगे अब इस वक्त इस मिक्सचर में हम इलाइची को भी दाल देंगे और एक बार फिर इन सब को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इस तरह से इस मिक्षर को रख देने से सूजी जो है सारे शुगर सिरफ को एब्सॉब कर लेगी और एक मिक्षर थोड़ी से ठंडी भी हो जाएगी जिससे की हम आसानी से इसे लड़ू बना सकेंगे एक गंटे हो चुके हैं मिक्षर अभी थोड़ी से ठंडी हो चुकी है फ्रेंड्स यहाँ पर आप द्यान रखे मिक्षर को पूरी तरह से ठंडा ना करे पूरी तरह से ठंडी होने पर आप इससे लड़ू नहीं बना सकेंगे जब ये मिक्षर हलका सा गरम हो उसी वक्त हमें इससे लड़ू बना लेना है अभी हम इससे लड़ू बनाएंगे ये देखिए कितने आसानी से हम इससे लड़ू बना सकते हैं आप अपने मन पसंद के किसी भी ड्राइफ रूट्स को दाल कर इस लड्डू को बना सकते हैं अगर लड्डू बनाते वक्त आपके ये सारे मिक्षर ठंडे हो गए हो और आपको अगर इससे लड्डू बनाने में प्रॉब्लम आ रही हो आप इस मिक्षर को एक बार फिर हलका सा गरम कर ले और फिर उससे लड्डू बना ले फ्रेंट्स इस आदा किलो सूजी से करीब एक किलो जितने लड्डू बन जाते हैं देखिए कितने आसानी से सारे लड़ू बन रहे हैं अब बाकी के लड़ू को भी इसी तरह से बना लेंगे फ्रेंड्स आप इस रेसीपी को घर पर जरूर ट्राइ करें और मुझे कॉमेंट्स में बताए ये लड़ू की रेसीपी आपको कैसी लगी और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें और इस वीडियो को फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ शेर जरूर करें और फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो स्क्रीन में दीख रहे हैं बेल आइकन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले इससे आपको मेरे सारी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी तो फ्रेंड्स फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ